Soren Kierkegaard prolific, brilliant and profound nineteen century के एक फेमस राइटर एंड फिलोसोफर थे, जिन्होंने मोस्टली लाइफ के बारे में लिखा, जैसे कि how we choose to live, what it means to be alive. Kierkegaard को father of existentialism कहा जाता है। existentialism एक philosophy है जो एक इंडिविजुअल के एग्जिस्टेंस एंड सब्जेक्टिविटी पर जोर देती है। The core philosophy is the problem of existence. What is existence? Kierkegaard का कहना था, ना सिर्फ हमें ये क्वेश्चन खुद से पूछना चाहिए बल्कि इस लाइफ को अपना सब्जेक्टिव आंसर बनाना चाहिए। Kierkegaard ने हमेशा सब्जेक्टिविटी पर जोर दिया। सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस जो होता है एक इंसान का पर्सनल एक्सपीरियंस जिनसे हम गुज़रते हैं, ना कि सिर्फ किसी और से सुनते हैं। लगभग 2000 साल तक plato एंड aristotle की फ़िलासफ़ीज़ चलती रहीं, जिसके बाद Kierkegaard ने एग्जिस्टेंशियलिस्ट थॉट की बुनियाद रखी। उन्होंने उन सभी थीम्स पर बात की जिसने आगे जाकर सार्त्र, कम्यू एंड हाइडेगर जैसे थिंकर्स को इंस्पायर किया। हाउएवर, existentialism ने पॉपुलैरिटी Kierkegaard की डेथ के एक सेंचुरी बाद गेन की, specially French philosopher Jean Paul Sartre के इमरजेंस के साथ, जिन्होंने problem of existence, angst and absurd को एग्जामिन किया। Kierkegaard की जिस बुक ने एग्जिस्टेंशियलिस्ट को सबसे ज़्यादा फैसिनेट किया वो थी उनकी 1844 में published the concept of anxiety, जिसमें Kierkegaard एक न्यू वर्ड एंगिस्ट, जिसे इंग्लिश में एंगस्ट कहते हैं, इस पर जोर देते हैं। एक ऐसी कंडीशन जब हम लाइफ में बहुत सारी चॉइसेस फेस करते हैं और उनमें से एक चूज़ करना हमें मुश्किल लगता है। ह्यूमन लाइफ की प्रॉब्लम होती है अनहैप्पीनेस, जिसके बारे में हम जानते हैं दैट इससे बचा नहीं जा सकता। साइंस के फील्ड में हम काफ़ी आगे आ चुके हैं, बट इंडिविजुअल रेल्म में ज़्यादा प्रोग्रेस नहीं कर पाए। हम सभी सेम कंडीशन से जूझते हैं और सेम कंडीशंस ही इंजॉय करते हैं, जिसे कहते हैं ह्यूमन कंडीशन। एंड Kierkegaard के अकॉर्डिंग इस ह्यूमन कंडीशन के बारे में कुछ ज़्यादा किया नहीं गया। एक इंसान, एक इंडिविजुअल दुनिया को वैसे देखता है जैसे वो देखना चाहता है और ये उसके बिलीफ्स एंड वैल्यूज़ पर डिपेंड करता है जिन्हें वो मानता है। यही वैल्यूज़ उसे वो इंसान बनाती हैं जो आज वो है।
Soren Kierkegaard की फैमिली काफ़ी रिलीजियस थी। उनके टोटल सात भाई बहन थे, बट जब तक वो ट्वेंटी टू के हुए एक एक करके उन सभी की मौत हो गई। एंड में बस वो और उनका एक भाई बचे। इस सब का Kierkegaard पर काफ़ी असर हुआ। Kierkegaard बचपन से ही फिज़िकली हैंडीकैप एंड काफ़ी कमज़ोर थे, but at the same time वो हाईली गिफ्टेड भी थे। सोरेन बहुत छोटी एज से अपने अंदर कॉन्शियसनेस की अलग अलग forms and way of life explore करने लगे थे। As he once said, I go fishing for a thousand monsters in the depths of my own self. अपने फादर की डेथ के बाद Kierkegaard deep transformation of faith से गुजरे। बाद में कोपेनहेगन में as a student Kierkegaard Regine Olsen नाम की एक लड़की से मिले, जिससे उन्हें प्यार हो गया। हाउएवर, जब तक वो सत्ताईस साल के हुए उनके पास अभी भी कोई करियर नहीं था। तब उन्हें अपने सामने दो ऑप्शंस दिखाई दिए, या तो वो रजीन से शादी कर लें या फिर एक पास्टर बन जाए, जैसा कि उनके फादर चाहते थे। वेल, Kierkegaard की चर्च के लिए हेट्रेड ने उन्हें पास्टर नहीं बनने दिया। Kierkegaard डानिश चर्च के बिलीफ सिस्टम से नफरत करते थे। He says, as I grew up I opened my eyes and saw the real world and began to laugh and I haven't stopped since. वो कहते हैं, मीनिंग ऑफ लाइफ एक लाइवलीहुड ढूंढना है, गोल ऑफ लाइफ कुछ बनना है, the brightest joy of love just शादी करना है, एंड विजडम वो है जो मेजॉरिटी कहती है, फियर ऑफ गॉड साल में एक बार चर्च जाना। ये सब उन्हें अब्सर्ड लगा। वेल, ऐसे ही उन्होंने अपनी strange personality and special gifts के साथ एक राइटर बनने का फैसला किया। The meaning of Kierkegaard's whole life hung under a decision, and he now saw that choice is everything. He said, life can only be understood backwards, but it must be lived forwards. ऐसे ही उन्होंने रजीन ऑल्सन से अपनी इंगेजमेंट तोड़ दी, जिससे काफ़ी स्कैंडल क्रिएट हुआ और उन्हें सोसाइटी ने बॉयकॉट कर दिया। उनके बारे में काफ़ी बुरा भला भी कहा जाने लगा। वेल, Kierkegaard फ्रीलांस राइटर बनने का पूरा मूड बना चुके थे। उनकी राइटिंग्स का स्टार्टिंग पॉइंट वो खुद थे। उन्हें अपनी पर्सनालिटी को समझना था और एक्सप्लेन करना था। पब्लिक मॉकरी एंड लोगों द्वारा उन्हें एक्सेप्टेंस ना मिलने पर Kierkegaard डीप आइसोलेशन में चले गए, जिसने उनका राइटिंग के लिए डिटर्मिनेशन और बढ़ा दिया।
Kierkegaard फ्यूरियसली पूरा दिन और कभी-कभी पूरी रात लगातार लिखते। 1843 में उन्होंने नाइन बुक्स पब्लिश की, जिनमें उन्होंने ह्यूमन एग्जिस्टेंस के बारे में डिटेल में लिखा। वो पैसों के लिए नहीं लिखते थे, बल्कि he was working to save himself and most importantly humanity. उनकी राइटिंग्स का मेन पर्पस था रीडर को खुद के कंक्लूजन पर पहुंचाना और उसे अपने एग्जिस्टेंस के बारे में सोचने पर मजबूर करना। उन्होंने ह्यूमन लाइफ की डिफरेंट पॉसिबिलिटीज़ एक्सप्लोर की। Kierkegaard एक चीज़ पर ज़्यादा जोर देते हैं, जिसे वो कहते हैं इनवर्डनेस और सब्जेक्टिविटी। वेल, उनके अकॉर्डिंग लाइफ में दो तरह के ट्रूथ्स होते हैं, subjective truth and objective truth. Objective truth का मतलब है ऐसे ट्रूथ्स जो यूनिवर्सल हैं, जिनके एविडेंस हैं। For example cases of natural science, like हम सभी जानते हैं E is equal to M C square और P V is equal to M R T. However कुछ ट्रूथ्स इंडिविजुअल एंड पर्सनल होते हैं, जो पता करने के लिए पहले हमें उन्हें एक्सपीरियंस करना होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपको पूछना पड़े कि जैज़ क्या है, तब आप उसे ठीक से नहीं समझ पाएंगे। मतलब जैज़ को ठीक से समझने के लिए हमें उसका एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। जब तक आपने उसे रियल में नहीं सुना होगा, तब तक आप उसे नहीं समझ सकते। And without that experience jazz एक इनकॉम्प्रहेंसिबल नॉनसेंस लगेगा, ना कि म्यूज़िकल ट्रूथ। इसलिए अकॉर्डिंग टू Kierkegaard लाइफ में मोस्टली ट्रूथ्स ऐसे ही होते हैं, जिन्हें कहते हैं सब्जेक्टिव ट्रूथ्स। इन ट्रूथ्स को समझने के लिए आपको उन्हें फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस करना ज़रूरी है। Kierkegaard का कहना था, ज़िंदगी हमारे द्वारा लिए गए डिसीजन से ज़्यादा कुछ नहीं होती। डिसीजंस जो हम लाइफ के हर पड़ाव पर लेते हैं। It's a philosophy of action and will. Life का चीफ टास्क होता है to become an individual, and you can become an individual by action and decision. अपने खुद के डिसीजंस लेकर, ना कि सिंपली क्राउड को फॉलो करके। Kierkegaard को डर था कि मॉडर्न कंज्यूमर सोसाइटी में इंसान क्राउड को फॉलो करेगा और उस भीड़ का मेयर एक मेंबर बन जाएगा, एंड इंसान की spiritual life communal politics and religious illusions के द्वारा दबा दी जाएगी। उनका कहना था क्रिश्चियनिटी, जिसका मेन गोल इंसान को एक इंडिविजुअल बनाना था, आज उसकी जस्ट ऑपोजिट हो चुकी है, क्योंकि अब ये crowd and false beliefs follow करने को बोलती है। दिस इज़ वाई वो चर्च से हेट करते थे। अकॉर्डिंग टू हिम, जब रिलीजन को सोसाइटी में इंटीग्रेट किया जाता है, तब सोशल सीन रिलीजियस सीन बन जाता है।
Kierkegaard एक इंडिविजुअल बनना चाहते थे, अपनी लाइफ अपने तरीके से जीना चाहते थे, बट ऐसा पॉसिबल नहीं था क्योंकि उस वक्त वही करना होता था जो क्राउड फॉलो करता था। इवन आज भी काफ़ी हद तक ऐसा ही होता है। He says we define our meaning in life trying to come up with rational decisions despite living in an irrational world. Kierkegaard Socrates से काफ़ी इन्फ्लुएंस थे क्योंकि उनका कोई फिलोसॉफिकल सिस्टम नहीं था। उनकी पूरी लाइफ सेल्फ एग्जामिनेशन थी एंड वो सिर्फ क्वेश्चंस पूछते थे, जिस वजह से उन्हें डेथ सेंटेंस सुनाया गया। Kierkegaard भी खुद को इसी तरह देखते थे। उनके लिए philosophy कोई कॉन्सेप्ट नहीं बल्कि ये ह्यूमन एक्सपीरियंस समझने के बारे में है। Kierkegaard ने अपना ज़्यादातर समय concepts like anxiety, angst, the absurd and despair के बारे में लिखने में बिताया। उनके एंग्जाइटी एंड एंग्स्ट के कॉन्सेप्ट psychology के प्रोफाउंड प्री फ्रॉडियन वर्क्स में से एक हैं। Human beings freedom of choice enjoy करते हैं जो अपीलिंग एंड टेरिफाइंग दोनों लगती है। एंग्स्ट उनकी philosophy का प्राइमरी फीचर है। You don't see it coming, you just know something is wrong. हमारे पास इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉसिबिलिटीज़ होती हैं एंड हम उन पर फ्रीली एक्ट करने के केपेबल भी होते हैं। द थिंग इज़, कई बार हम इन पॉसिबिलिटीज़ से अनजान होते हैं। वहीं दूसरा पार्ट जिस पर Kierkegaard जोर देते हैं वो है द फाइनाइट, जिसका मतलब है उन फाइनाइट पॉसिबिलिटीज़ को कंसीडर ना करना और माइंडलेसली उसी डायरेक्शन में भागना जिसमें सब जा रहे हैं। Culture and social expectations. Scary part ये है कि लोग इससे अवेयर नहीं होते। वो जो भी कुछ कर रहे होते हैं उसे ऐसे देखते हैं जैसे वो उनकी चॉइस है, जबकि ऐसा नहीं होता। वो वो सब कर रहे होते हैं जो सोसाइटी उनसे एक्सपेक्ट करती है। कुछ लोग एक कंप्लीट झूठ जी रहे हैं क्योंकि वो ऐसी लाइफ जी रहे हैं जो उनके पेरेंट्स, फ्रेंड्स या सोसाइटी ने फॉलो करने के लिए कही एंड वो जो खुद चाहते थे उसे इग्नोर कर दिया। सपोज़ एक इंसान है, वो हाई स्कूल में पढ़ता है, वहीं उसे गर्लफ्रेंड मिल जाती है, वो साथ में ग्रेजुएट होते हैं, एक नॉर्मल जॉब ज्वाइन करते हैं, उसके बाद शादी कर लेते हैं, देन दे हैव किड्स, एक घर खरीदते हैं, उन पर ढेर सारा लोन हो जाता है और ऐसे ही धीरे धीरे लाइफ गुजर रही होती है। इस इंसान ने आज तक जो भी किया वो इसलिए नहीं क्योंकि वो ऐसा करना चाहता था, बल्कि दूसरों की एक्सपेक्टेशंस पूरी करने के लिए उसने ये सब किया। क्योंकि हम सभी को इसी माइंडसेट के साथ रेज़ किया जाता है दैट हमें फैमिली की, सोसाइटी की एक्सपेक्टेशंस फुलफ़िल करनी है और ख़ुद जो चाहते हैं उसे जस्ट इग्नोर कर देना है। वेल, बाद में एक पॉइंट ऐसा आता है जब इस इंसान को रियलाइज़ होता है कि वो एक झूठ जी रहा था। इसके बाद वो डिवोर्स ले लेता है, अपनी जॉब छोड़ देता है और लाइफ में कुछ मीनिंगफुल ढूँढने निकल पड़ता है। वो डिफरेंट जॉब्स ट्राई करता है, चीज़ों को एक्सप्लोर करता है और day after day, months after months एक अच्छे फ्यूचर के बारे में सोचता है। Kierkegaard के लिए लाइफ इसी बारे में है, just to take a leap of faith, जो इरेशनल लग सकता है बट उनके लिए यही एक रीज़नेबल चीज़ है। He states, you choose the person you are going to be rather than the world choosing for you. जब आप लाइफ में कोई चॉइस मेक करते हैं तब उस पर एक्ट करने के लिए फ्री होते हैं। Then you become an individual, crowd से अलग, और ये एक अल्टीमेट सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस होता है, आपका personal experience. The world is absurd and we must live in it. He states, marry and you will regret it. Don't marry, you will also regret it. Marry or don't marry, you will regret it either way. Laugh at the world's foolishness, you will regret it. Weep over it, you will regret that too. Laugh at the world's foolishness or weep over it, you'll regret both. Hang yourself, you will regret it. Don't hang yourself, you will regret that too. Hang yourself or don't hang yourself, you will regret that either way. This gentleman is the essence of all philosophy. आप दुनिया के अकॉर्डिंग लाइफ का सेंस बनाने की कोशिश कर सकते हैं, बट इवेंचुअली आप पाएंगे इसका कोई सेंस नहीं है। So now what do you do? Well, Kierkegaard कहते हैं हमें खुद से शुरुआत करनी होगी, इनवर्डनेस, अपने अंदर झांकना होगा। He wrote in his journal, what I really want is to be clear in my mind what I am to do, not what I am to know. The thing is to understand myself, to see what God really wishes me to do. The thing is to find truth, which is true for me, to find the idea for which I can live or die. वो कहते हैं सब्जेक्टिविटी, अपनी आइडेंटिटी उस सिस्टम में ना ढूंढना जो किसी और ने क्रिएट किया है, एंड उनके खुद के लिए इट्स नॉट वर्किंग। ऐसे वर्ल्ड का क्या पॉइंट जहाँ इंसान खुद के बारे में नहीं जानता, सिर्फ दूसरों के व्यूज़ ही रखता है और उसी क्राउड को फॉलो करता है। The view must be taken into one's life and that's what he viewed as the most important thing.
A life is not a problem to be solved but a reality to be experienced. हमें अपने एग्जिस्टेंस को समझना होगा एंड उसकी फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्सेप्ट करनी होगी। हम जिस तरह से लाइफ जीते हैं ये कभी नहीं जान सकते कि वही एकमात्र सही तरीका है। एंड ऐसा इंसान जो ये पूरी तरह से समझ जाता है वो एंग्जाइटी एंड फियर फील करने के लिए मजबूर होता है, क्योंकि ये सब्जेक्टिव पर्सनल ट्रूथ्स होते हैं जिनका ऑब्जेक्टिव ट्रूथ्स की तरह कोई एविडेंस नहीं होता। एंड ऐसे ही हम एग्जिस्टेंस की nothingness, uncertainty and illusions realise करते हैं। Kierkegaard कहते हैं किसी भी इंसान के लिए लाइफ में पूरी तरह से हैप्पीनेस एंड सेटिस्फैक्शन अचीव करना पॉसिबल नहीं है। No one has come into the world without crying. No one asks when you want to enter the world. No one asks when you want to leave. How empty and meaningless life is. Well, for Kierkegaard इस मैडनेस और मीनिंगलेसनेस से बाहर आने का सिर्फ एक तरीका है, God. Take the leap of faith. उनका मानना था just believe in God, surrender yourself, एक दूसरे को काइंडनेस के साथ ट्रीट करें और आगे बढ़ते रहें। ही बिलीव गॉड के लिए एक इंसान के अटैचमेंट को रैशनली एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता, इसलिए उन्होंने लीप ऑफ फेथ रेकमेंड किया। इसी तरह जब Soren Kierkegaard 42 के हुए, एक स्पाइनल डिजीज़ के चलते उनकी मौत हो गई। Kierkegaard उन फिलोसोफर्स में से एक हैं जब आप लाइफ में मीनिंगलेसनेस या लॉस्ट फील कर रहे हों तब अपना रुख उनकी राइटिंग्स की तरफ कर सकते हैं, जो उन डार्क प्लेसेस एंड इल्यूजन्स को अच्छे से डिस्क्राइब करती हैं जिनमें आप खुद को फंसा हुआ पा रहे हैं। एंड Kierkegaard की राइटिंग्स हमें उन डार्क प्लेसेस से निकलने का रास्ता दिखाती हैं। Don't forget to like and share the video. Thank you so much for watching.